हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करते हैं। तो आज हम इस वीडियो में आपको दो स्टॉक्स बताने जा रहे हैं जिसमें हमें काफ़ी ज़बरदस्त ब्रेकआउट देखने को मिला है। मतलब कहने का ये है कि ये जो स्टॉक्स में हमें ब्रेकआउट देखने को मिला वो आपको नेक्स्ट वीक बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा सकता है। इससे पहले मैंने आपको लास्ट वीक के लिए दो स्टॉक्स बताया था जिसमें हमें लास्ट वीक ब्रेकआउट देखने को मिला था। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि उन दोनों स्टॉक्स का परफॉर्मेंस कैसा रहा, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट वीक के लिए स्टॉक्स बताऊंगा जिसमें हमें ब्रेकआउट देखने को मिला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला स्टॉक्स जो मैंने आपको लास्ट वीक रिकमेंड किया था वो था आपका shipping corporation of India, that is SCI। आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट वीक के लिए स्टॉक्स मैंने रिकमेंड किया था 22 अप्रैल वाले वीडियो में, और यहाँ पे मैंने एंट्री के लिए लेवल दिया था 132 से लेके 133 के बीच में यहाँ पे आपको एंट्री लेना था। उसके बाद स्टॉप लॉस यहाँ पे था 126 का, देख सकते हैं 126 का स्टॉप लॉस था। टारगेट प्राइस पहला था 140 और दूसरा था आपका 145। तो चलिए देखते हैं चार्ट पे शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ने कैसा परफॉर्मेंस दिखाया है। तो अगर आप इसके चार्ट को देखो तो यहाँ पे देख सकते हो शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ने स्टॉप लॉस से बहुत ऊपर ही था और इसने आज ही यानी फ्राइडे को ही पहला टारगेट 140 को हिट कर दिया। यानी शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ने आपका लगभग 132 के प्राइस से ऑल द वे 8 पॉइंट्स ऊपर गया और 140 के टारगेट प्राइस को हिट किया। यानी ये आपका लगभग 5 से 7% का रिटर्न दिया, वो भी लास्ट 5 ट्रेडिंग सेशंस में। अगर कोई stocks लास्ट 5 ट्रेडिंग सेशंस में इतना ज़बरदस्त रिटर्न दे रहा है तो आप समझ सकते हैं जो ब्रेकआउट मैंने फाइंड किया था वो कितना सस्टेनेबल ब्रेकआउट था। और अगर आप इसके बेसिस पे ट्रेड लिए होंगे तो यहाँ पे आपको एटलीस्ट 5% का रिटर्न ईजिली मिल गया होगा। और इसके बाद आप चाहो तो इस स्टॉक से अभी भी हट सकते हो, नहीं तो यहाँ पे आप नेक्स्ट टारगेट 145 के लिए भी जा सकते हो और स्टॉप लॉस अपना ट्रेल करके ऊपर ले आओ ताकि आपको किसी भी कंडीशन में नुकसान उठाना ना पड़े। दूसरा स्टॉक्स जो मैंने आपको लास्ट वीक रिकमेंड किया था वो था आपका, देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के वीडियो में आपका अपोलो हॉस्पिटल्स। यहाँ पे भी देख सकते हैं 22 अप्रैल वाले वीडियो में हमने इसको रिकमेंड किया था और यहाँ पे हमने एंट्री पॉइंट बोला था 4700 से लेके 4740 के करीब, इन इसी करीब आपको एंट्री लेना था जो इसका करंट मार्केट प्राइस था। उसके बाद स्टॉप लॉस मैंने रखा था 4620 का और टारगेट प्राइस था पहला 4900, दूसरा था 5050। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं कि अपोलो हॉस्पिटल का परफॉर्मेंस लास्ट वीक कैसा रहा है। तो अगर हम इसके परफॉर्मेंस को देखें, देख सकते हैं अपोलो हॉस्पिटल का यहाँ पे हमने चार्ट ओपन कर लिया। अब उसके बाद देखिए इस कैंडल स्टिक पे मैंने रिकमेंड किया था ग्रीन कैंडल स्टिक पे। उसके बाद देखिए मार्केट आपका गैप डाउन ओपन हुआ, यानी जो हमारा बाइंग रेंज था उससे नीचे ही ओपन हुआ। उसके बाद आपका अगले दिन फिर प्राइस नीचे से ऊपर ओपन होकर ऊपर की तरफ निकला है, तो आपको यहाँ पे एंट्री लेना था। ये आपका जो ग्रीन कैंडल है इस लेवल पे आपको एंट्री लेना था, ये परफेक्ट हमारा एंट्री पॉइंट बनता है। तो आपको यहाँ पे ये भी डिसीजन लेना होगा कि हमें एंट्री किस पॉइंट पे लेना था, क्योंकि अगले दिन मार्केट में निगेटिव सेंटिमेंट था, उसके बाद मार्केट आपका नीचे की तरफ गिरा था और उसके बाद जो भी लोग एंट्री लिए होंगे, देखिए ये ऑल the way ऊपर गया और पहला टारगेट 4900 को इसने हिट कर दिया, यानी दोनों स्टॉक्स ने हमारा पहला टारगेट प्राइस हिट कर दिया। तो अपोलो हॉस्पिटल में चाहो तो यहाँ पे भी आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस अपने बाइंग प्राइस से ऊपर रख के आप 50-50 के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हो, लेकिन ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको बाइंग प्राइस से ऊपर रखना पड़ेगा ताकि आपको नुकसान ना उठाना पड़े। दो स्टॉक्स जो मैंने आपको लास्ट वीक रिकमेंड किया था, शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया और अपोलो हॉस्पिटल, दोनों का परफॉर्मेंस आपने देख लिया कि कैसा परफॉर्मेंस दिखाया। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि नेक्स्ट वीक कौन से दो स्टॉक्स में हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है। जो पहला स्टॉक्स है जिसमें हमें ब्रेकआउट देखने को मिला वो है आपका अदानी पोर्ट्स। ये काफ़ी पॉपुलर स्टॉक्स है और देख सकते हैं अदानी पोर्ट्स का हम डेली चार्ट ओपन किया है। और यहाँ पे अगर आप बात करो तो यहाँ पे आपको एंट्री लेना, सबसे पहले आप देख सकते हो ये आपका मल्टी मंथ रेसिस्टेंस लेवल है और इसको आज ब्रेक किया, वो भी ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ, और इसके ऊपर सस्टेन भी किया, ना इसे ब्रेक किया बल्कि इसके ऊपर सस्टेन भी किया। तो यहाँ पे हम अपना एंट्री ले सकते हैं। अब यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट क्या होगा, चलिए वो मैं आपको एकदम वेल डिफाइंड एंट्री पॉइंट यहाँ पे आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको 860 से लेके 875 ये आपका एक एंट्री पॉइंट बनेगा, इसी के आसपास आपको यहाँ पे एंट्री लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप स्टॉप लॉस रखिए 840 का, ठीक है, और दूसरा टारगेट प्राइस 900 और 925, यानी इन दोनों टारगेट प्राइस के लिए आप जा सकते हो। और यहाँ पे अगर आपका लॉन्गर टाइम होरिजन है तो आप अदानी पोर्ट्स में 1000 के टारगेट प्राइस के लिए भी जा सकते हो, क्योंकि ये ब्रेकआउट हमें काफ़ी ज़बरदस्त ब्रेकआउट देखने को मिला। देख सकते हैं अप्रैल मंथ के स्टार्टिंग से यहाँ पे मल्टी टाइम अटेम्प्ट लिया था इस लेवल को ब्रेक करने का, लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया और अल्टीमेटली आज यानी ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला। तो अगर मंडे को ये जो लेवल है ब्रेकआउट का लेवल 860 इसके ऊपर टिक गया तो फिर ये और ऊपर की तरफ एटलीस्ट 900 के लेवल तक जाएगा ही जाएगा। तो पहला स्टॉक्स है अदानी पोर्ट्स, जिस पे आपको नज़र बना के रखना है। अगर आपको सारा कुछ सही लग रहा है तो आप इसके बेसिस पे ट्रेड भी ले सकते हो। दूसरा स्टॉक्स जिसमें हमें ब्रेकआउट देखने को मिला वो है आपका आईटी सेक्टर का, और वो है माइंडट्री। देख सकते हैं इसके भी हमने डेली चार्ट को यहाँ पे ओपन किया है और इसमें हमें ज़बरदस्त ब्रेकआउट देखने को मिला। देखिए यहाँ पे एक पहला बॉटम बना था, यहाँ पे आपका दूसरा बॉटम बना था और यहाँ पे एक तीसरा बॉटम बना, यानी ट्रिपल बॉटम का इसने फॉर्मेशन किया और इसके बाद प्राइस आपका ऊपर की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पे हम भरोसा कर सकते हैं क्योंकि डबल बॉटम फॉर्म करने के बाद भी प्राइस एक ऊपर तक गया था, और ट्रिपल बॉटम फॉर्म होने के बाद भी यहाँ पे हम उम्मीद कर सकते हैं कि एटलीस्ट प्राइस आपका 4040 या फिर 4200 के लेवल तक जा सकता है। तो यहाँ पे भी आपको जो एंट्री लेना वो आपको 3800 से लेके 3900 इसके बीच में आपको एंट्री लेना, यानी ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। उसके बाद आप स्टॉप लॉस यहाँ पे रखिए 3540 का और टारगेट प्राइस पहला 4040 और दूसरा 4200 तक के टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे आप जा सकते हो। और हमेशा एक चीज़ याद रखना, जो भी स्टॉक्स मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, चाहे वो आपका अदानी पोर्ट्स हो या फिर माइंड ट्री हो, अगर ये स्टॉक्स ने 2% से ज़्यादा का मूव दिखा दिया तो आपको स्टॉप लॉस अपने बाइंग प्राइस के पास ले आना या फिर उससे थोड़ा सा ऊपर ले आना, यानी 2% के मूव के बाद आपको एटलीस्ट नुकसान नहीं होना चाहिए। ये फार्मूला हम पिछले कई दिनों से फॉलो करते आ रहे हैं और आपको भी ये फॉलो करना अगर आप इन सारे स्टॉक्स के बेसिस पे ट्रेड करते हो तो। बाकी ध्यान रखना है, दो स्टॉक्स अदानी पोर्ट्स और माइंडट्री जिसमें हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है और ये स्टॉक्स आपको नेक्स्ट वीक बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा सकता है। सो that's all friends, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो और भी हम आपके लिए कंटिन्यूसली लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।